Hello everyone, welcome back to Cook Easy And Delicious. Friends, मेरे चैनल में आप सभी का स्वागत है। आप यहाँ पर देखते हैं कुकिंग की अच्छी अच्छी रेसिपीज़ और किचन प्रोडक्ट्स के रिव्यू। तो आज मैं आपके लिए ना बहुत अच्छे अच्छे प्रोडक्ट्स लेके आई हूँ, तो वीडियो को पूरा वॉच कीजिएगा, कोई भी पार्ट आपसे मिस ना हो पाए। तो चलिए फटाफट से कर लेते हैं एक एक पार्सल की अनबॉक्सिंग। तो पहला पार्सल जो मैंने मंगाया था वो मुझे बेहद पसंद आया है। वो है एक Spatula सेट, जिसे आप किचन टूल सेट भी कह लीजिए। ये फाइव पीस का है। मेरे पास एक और सेट भी है, वो जो पूरा स्टील मटेरियल से बना हुआ है, लेकिन मैंने सोचा कुछ एक्सचेंज किया जाए, तो इस तरीके का मैंने अब ये नया लिया है। इसकी जो पीछे की जो हैंडल वाला साइड है वो Plastic का है, अच्छी Plastic से बना हुआ है और थोड़ा सा सिलिकॉन मटेरियल भी लगा हुआ है। और बात करें अपर पोर्शन की तो ये स्टील का है, बहुत ही अच्छी स्टील क्वालिटी से बना हुआ है। बात करें इनकी लेंथ की तो लेंथ एकदम बढ़िया है, ऐसा नहीं है कि बहुत ज़्यादा छोटा हो साइज़ में, और वेट में भी हल्का नहीं है, वेट में भी काफ़ी भारी है। अगर आप इसे मंगाना चाहते हैं तो आप इसे मंगा सकते हैं। और इसके साथ ना इस तरीके का हैंगर भी आया है, अगर आप इसको हैंग करना चाहें तो इन सारी चीज़ों को हैंग भी कर सकते हैं। अब बात करते हैं अपने नेक्स्ट प्रोडक्ट की, तो ये है एक बड़े साइज़ का बाउल जो कि माइक्रोवेव से। ये बाउल मैंने इसलिए परचेज़ किए थे क्योंकि जब मैं बेकिंग करती हूँ, केक वगैरह का बैटर बनाती हूँ, तो उसके लिए ना एक बड़े बाउल की ज़रूरत पड़ती है। तो ये साइज़ में काफ़ी अच्छा खासा बड़ा है। और साथ ही मैंने एक बाउल ये भी ख़रीदा है जो कि उससे थोड़ा सा छोटा है, लेकिन क्वालिटी वाइज दोनों ही अमेजिंग है। दोनों ही मेरे यूज़ के लिए थे, इसलिए मैंने इसको परचेज़ कर लिया। सारी चीज़ों के लिंक्स ना आपको मैं डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगी, आप अगर मंगाना चाहते हैं तो आप वहां से मंगा सकते हैं। बात करते हैं नेक्स्ट प्रोडक्ट की, तो ये है किचन के नैपकिन्स, जिनसे हम किचन को क्लीन करते हैं। पहले मैं क्लॉथ वाला नैपकिन यूज़ कर रही थी, फिर मैंने अब सोचा कि ये माइक्रो फाइबर वाले जो है ना, मैंने ये थ्री पीस का सेट मंगाया है। बात करें इसकी लंबाई और चौड़ाई की, तो ये साइज़ में ना तो बहुत ज़्यादा लंबा चौड़ा है ना बहुत ही छोटा है, मतलब सही है। अगर मैं आपको उसको वैसे नाप कर बताऊं तो ये एक बालिश्त और चार उंगलियां आप रखेंगे ना तो इस हिसाब से है। मैंने कोई इंच टेप से नहीं नापा, लेकिन जो हम लेडीज़ का मेजरमेंट करने का तरीका होता है ना, वो हम हाथ से इस तरीके से नापते हैं, तो मैंने उसी नाप से आपको बताया है। क्वालिटी एकदम अमेजिंग है। ये बहुत ज़्यादा स्टिकी नहीं होते हैं, ईजिली वॉश हो जाते हैं और किचन को साफ़ करने में बेहद आसानी हो जाती है। आपको कैसे लगे नैपकिन्स ज़रूर बताना कमेंट बॉक्स में। बात करते हैं नेक्स्ट प्रोडक्ट की, जो कि बहुत ही ज़्यादा वायरल हो रहा था। फ्रेंड्स, अगर आपका किचन का सिंक एरिया मैसी रहता है, गंदा रहता है और आपको स्क्रबर वगैरह रखने के लिए सोचना पड़ता है कि किस तरीके से आप ऑर्गेनाइज़ करें, तो आप इसको ले सकते हैं। एकदम अफोर्डेबल और बजट में आएगा आपके। नीचे आपने क्या करना है, लिक्विड वाला सोप डालना है और ऊपर इस तरीके से स्पॉन्ज रख देंगे और इस तरीके से जब आप प्रेस करेंगे तो सोप जो है ना वो, वो स्पॉन्ज को टच करेगा और उससे आप बर्तनों को अच्छे से वॉश कर सकते हैं। तो ये soap dispenser आपके सिंक एरिया को बहुत ही अच्छा लुक देगा और मैसी होने से बचाएगा।
अब बात करते हैं नेक्स्ट प्रोडक्ट की, तो दो Stainer आप यहाँ पर देख रहे हैं, चाय वाली चलनी जिसे कहते हैं। हाँ, तो ये दो मैंने अलग-अलग ऑर्डर की थी। पहले जो मैंने बुक की थी तो वो उसके जो प्राइस थे वो थोड़े ज़्यादा थे, फिर मुझे ये कम प्राइस वाली दिखी तो मैंने इसे भी ऑर्डर कर लिया। अब जब मैंने पार्सल रिसीव कर लिया तो मुझे पता चला, फ़र्क पता चला है, जो मैंने ज़्यादा कीमत वाली की थी उसकी क्वालिटी बहुत ही ज़्यादा सॉलिड और अच्छी आई है, जो कम कीमत वाली थी उसकी क्वालिटी थोड़ी सी डाउन है। बाकी देखने में Stainer काफ़ी अच्छी हैं दोनों ही, जो आपके बजट में हो आप वो ले सकते हैं। दोनों के लिंक्स जो है ना मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। आपके बजट के ऊपर डिपेंड करता है कि आप कितना स्पेंड करना चाहते हैं। बात करते हैं नेक्स्ट प्रोडक्ट की, तो ये है एक Handwash dispenser जो कि देखने में काफ़ी लग्जरी लग रहा था, देखने में बहुत ही मुझे प्यारा लग रहा था। इसका लुक और टेक्सचर काफ़ी ज़्यादा अमेजिंग है और ये देखिए क्वालिटी भी इसकी बहुत ही सुपर्ब है। कलर बड़ा प्यारा है, इसमें कलर और भी मिल जाएंगे आपको, देख सकते हैं। इसमें आप लिक्विड जो है ना हैंड वॉश डाल सकते हैं और फिर इसको ऊपर से आप लॉक कर दीजिए, प्रेस करेंगे तो ये बढ़िया से इसमें हैंड वॉश निकल कर आएगा। तो ये आप अपने वॉश बेसिन पर या फिर किचन में भी आप इसमें डिटॉल वगैरह भर कर रख सकते हैं। जब भी आप किचन में एंटर करने उस सबसे पहले आपने हैंड वॉश करने होते हैं, तो ये उसमें भी आपको बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल रहता है। बात करते हैं नेक्स्ट प्रोडक्ट की, तो ये है एक ग्लास जो कि गर्मियों के मौसम में ना जूस पीना सभी को बहुत ज़्यादा पसंद होता है, स्मूदी वगैरह बनती रहती है। ब्रेकफास्ट में भी लोग चाय की जगह जूस पीना प्रेफर करते हैं। तो मैंने ये ग्लास मंगाया जो कि एक बड़े साइज़ का है। बात करें इसकी क्वालिटी की तो बहुत ही हैवी क्वालिटी का है, आप देख ही सकते हैं, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं। और साइज़ बहुत ही ज़्यादा अमेजिंग है, ये सिंगल पीस आप मंगा सकते हैं। और साथ ही ने मैंने ये दो इस तरीके के ग्लास और मंगाए हैं जिसमें हम कॉफ़ी वगैरह, कोल्ड कॉफ़ी वगैरह इजीली बना सकते हैं, मैंगो जूसेस वगैरह बनाते हैं। तो कुकिंग की रेसिपीज़ के लिए मुझे डिफरेंट तरीके के बर्तनों की ज़रूरत पड़ती है, तो मैंने ये दो पीस भी ऑर्डर कर लिए। अब बात करते हैं, मैंने थ्री पीस का ये सेट भी ऑर्डर किया था जो कि मुझे रिसीव हुआ है। थोड़ा सा ना ये जो प्रोडक्ट आया था ये थोड़ा सा डस्टिंग, इसमें थोड़ी सी धूल भी थी, थोड़ा सा गंदा भी था, लेकिन कोई बात नहीं, इसको हम वॉश कर लेंगे। और ये सिंपल नॉर्मल पैकेजिंग में आया था, लेकिन meesho को ना सेलर से कहना चाहिए कि जिस भी पार्सल को आप बेच रहे हो उसको क्लीन करें और अच्छी पैकेजिंग के साथ बेचें, क्योंकि पैकेजिंग से ना काफ़ी अच्छा इंप्रेशन पड़ता है। तो वैसे तो ये साफ़ सुथरा सेट है और जो इसके प्राइस हैं उनमें ये ठीक ठाक बढ़िया है और ये थोड़ा साइज़ में छोटा है, आप इसे कुकिंग नहीं कर सकते, सर्विंग कर सकते हैं, जैसे कि चावल वगैरह आप निकाल सकते हैं, दाल वगैरह निकाल सकते हैं, लेकिन कुकिंग के टाइम पर ना थोड़ा आपको बड़े साइज़ का Spatula की ज़रूरत पड़ती है। बात करते हैं नेक्स्ट प्रोडक्ट की, तो ये मुझे बेहद पसंद आया, मेरा आज का ये फेवरेट होने वाला है। तो ये थ्री पीस का सेट है और ये जो है ना ग्लास मटेरियल से बना हुआ और उसका जो लिड है ना वो वो वुडन का है और सिलिकॉन की में इसमें ग्रिप लगी हुई है। तो ये एयर टाइट बॉक्स है, जब भी आपके यहाँ गेस्ट आते हैं तो आप इसमें आप उनको खाना सर्व कर सकते हैं।
और इस तरीके से आप खाने को ढककर भी रख सकते हैं और जो खाना आपका बच जाए उसको फ्रिज में इजीली स्टोर भी कर सकते हैं। तो मल्टीपर्पज़ आप इसको यूज़ कर सकते हैं as a container, as a dish, और जो भी आपको लगे कि इस तरीके से आपने यूज़ करना है आप उसको यूज़ में ला सकते हैं। क्वालिटी वाइज एकदम टेन आउट ऑफ टेन है। बात करते हैं नेक्स्ट प्रोडक्ट की। मैंने बताया था ना आपको कि मुझे क्रॉकरी का बहुत ज़्यादा शौक है, मुझे कप्स मग कलेक्ट करने का बहुत ज़्यादा शौक है। तो मैं जहाँ भी जाती हूँ ना कप वग-, मग वगैरह मुझे जो भी अच्छे लगते हैं तो मैं वहाँ से परचेज़ कर लेती हूँ। तो ये मैंने एक कप मंगाया था जो कि मुझे बेहद पसंद आया, क्वालिटी वाइज एकदम अमेजिंग है। अगर आपका भी मेरी तरह कोई ऐसा पार्टनर है, ऐसी सिस्टर है या ऐसी कोई कज़न है जिसके साथ आप दिन भर की डिटेल शेयर करते हो, तो उसके साथ इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलना और अपने फ्रेंड्स के साथ भी आप शेयर कर सकते हैं। वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें। Thanks for watching.